आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, रंध्रीयउपकरण के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो रंध्रीयउपकरण यानी स्टोमेटा, ठीक है, के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है वो देखना है हमें। तो पहला विकल्प है हमारा रक्षक कोशिकाएँ यानी गार्ड कोशिकाएँ अपरिवर्तनीय रूप से क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्ड्रिया रखती हैं। तो क्या ये विकल्प हमारा सही है? तो ये विकल्प हमारा सही है। क्या होता है, जो रक्षक कोशिकाएँ हैं उनमें कभी-कभी माइटोकॉन्ड्रिया भी पाया जाता है और क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट भी रहता है। वो क्या करता है क्लोरोप्लास्ट, उसे लिखेंगे हम, ये एटीपी की सप्लाई करता है, ठीक है, ठीक है, आदान प्रदान करता है एटीपी का, और स्टार्च का संग्रहण करता है, और स्टार्च का संग्रहण, ठीक है। पहले मतलब ये तो हमारा ठीक है। दूसरा विकल्प है हमारा रक्षक कोशिकाएँ हमेशा सहायक कोशिकाओं से घिरी होती हैं, तो ये गलत है। हमेशा रक्षक कोशिकाएँ सहायक कोशिकाओं से घिरी नहीं होती हैं। कभी-कभी क्या होता है ये कि जो एपिडर्मल कोशिकाएँ होती हैं, इसे लिखेंगे हम नीचे, क्या होता है कभी-कभी एपिडर्मल कोशिकाओं में आकार एवं आकृति में विशिष्ट रूप आ जाता है, तो उसी को सहायक कोशिकाएँ कहते हैं। क्या होता है कि जो एपिडर्मल कोशिकाएँ, कभी-कभी एपिडर्मल कोशिकाएँ क्या है, एपिडर्मल कोशिकाओं में क्या होता है, आकृति एवं आकार में वो विशिष्ट रूप ले लेती है और उसी को हम सहायक कोशिकाएँ कहते हैं। तो दूसरा विकल्प हमारा ठीक नहीं है, ठीक है। तीसरा विकल्प है गैसीय आदान प्रदान में स्टोमेटा सम्मिलित होते हैं। तो क्या होता है, जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो वातावरण से स्टोमेटा के द्वारा क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो अंदर आती है और ऑक्सीजन बाहर जाती है स्टोमेटा से। तो ये देखेंगे आप, ये है स्टोमेटा, ठीक है, क्या निकलेगा, ऑक्सीजन, क्या अंदर जाएगा, CO2, ठीक है।
चौथा विकल्प है हमारा, रक्षक कोशिकाओं की आंतरिक भित्ति मोटी होती है। तो ये है रक्षक कोशिकाएं और इनकी आंतरिक भित्ति, आंतरिक भित्ति ये क्या है, मोटी होती है। ये इसलिए मोटी होती है, अंदर की जो भित्ति होती है वो मोटी होती है और बाहर की पतली होती है। ये संरचना इसलिए होती है ताकि स्टोमेटा को खुलने बंद होने में आसानी हो, ठीक है। तो ये विकल्प भी ठीक है। तो हमारा प्रश्न था कि रंध्रीय उपकरण के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो कौन सा कथन सत्य नहीं है, वो है बी। तो हम लिखेंगे उत्तर हमारा बी। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।